नमस्कार, जय जोहार। Chhattisgarh News में आपका बहुत बहुत स्वागत है। चलिए देखते हैं आज की पंद्रह फटाफट बड़ी खबरों को।
Vishnu Deo Sai कैबिनेट का बड़ा फैसला। बैठक में राज्य के युवाओं के हित में राज्य शासन द्वारा छत्तीसगढ़ लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित राज्य सेवा परीक्षा 2021 के संबंध में प्राप्त अनियमितताओं की शिकायतों के परिप्रेक्ष्य में विस्तृत जांच हेतु केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो को प्रकरण प्रेषित किए जाने का निर्णय लिया गया। छत्तीसगढ़ लोक सेवा आयोग द्वारा राज्य सेवा परीक्षा 2021 के अंतर्गत 12 विभागों के 170 पदों पर भर्ती के लिए चयन सूची जारी की गई है। अयोध्या में राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा वाले दिन 22 जनवरी को प्रदेश में नहीं बिकेगी शराब। अयोध्या में राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा के अवसर पर 22 जनवरी को छत्तीसगढ़ में ड्राई डे घोषित किया गया है। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री Vishnu Deo Sai ने अयोध्या में 22 जनवरी को श्री राम जन्मभूमि मंदिर में रामलला के प्राण प्रतिष्ठा समारोह को लेकर बड़ी घोषणा की है। उन्होंने कहा है कि 22 जनवरी को संपूर्ण छत्तीसगढ़ राज्य में शुष्क दिवस घोषित करने का निर्णय राज्य सरकार ने लिया है। ईडी IT के बाद अब छत्तीसगढ़ में सीबीआई की एंट्री, पीएससी मामले की करेगी जांच। छत्तीसगढ़ में इनकम टैक्स डिपार्टमेंट और प्रवर्तन निदेशालय की कार्रवाइयों के बाद अब सीबीआई की एंट्री होने वाली है। इसके लिए छत्तीसगढ़ की बीजेपी सरकार ने पूरी तैयारी कर ली है। छत्तीसगढ़ में सीबीआई पीएससी मामले की जांच करेगी। यह फैसला विष्णुदेव सरकार कैबिनेट ने लिए लिया है। इस विषय में डिप्टी सीएम अरुण साव बैठक के बाद जानकारी दी। लोकसभा चुनाव से पहले मिशन हंड्रेड पर जुटे छत्तीसगढ़ के कई मंत्री। राज्य में भाजपा सरकार के गठन के बाद पूरी कैबिनेट अब मिशन हंड्रेड मोड पर आ चुका है। मंत्रियों ने मोर्चा संभाल लिया है। विभागों में उनकी धमक भी देखी जा रही है। सौ दिनों की कार्य योजना पर सिर्फ अधिकारी नहीं बल्कि मंत्रियों को भी लक्ष्य दिया गया है। साफ तौर पर लोकसभा चुनाव की चमक देखी जा रही है। विभागों में एक के बाद एक समीक्षा बैठकों का दौर जारी है। छत्तीसगढ़ के सभी 11 लोकसभा क्षेत्रों में आईआईटी की तर्ज पर शुरू होंगे Chhattisgarh institute of technology. Chhattisgarh के उप मुख्यमंत्री विजय शर्मा ने मंत्रालय महानदी भवन में तकनीकी शिक्षा और रोजगार विभाग के अधिकारियों की समीक्षा बैठक ली। उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की गारंटी के अनुसार राज्य के सभी 11 लोकसभा क्षेत्रों में आईआईटी की तर्ज पर छत्तीसगढ़ इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी शुरू करने के लिए की जाने वाली सभी आवश्यक कार्रवाइयों को शुरू करने के निर्देश दिए हैं। छत्तीसगढ़ में corona विस्फोट हो जाए अलर्ट। छत्तीसगढ़ में corona अब 9 जिलों में फैल चुका है। पॉजिटिविटी दर बढ़कर शून्य दशमलव पाँच आठ प्रतिशत हो गई है। corona मरीजों का हैरान करने वाला आंकड़ा सामने आया है, जिसके बाद स्वास्थ्य विभाग के पसीने छूटने लगे। छत्तीसगढ़ में इस समय corona के एक सौ सात एक्टिव मरीज हैं। छत्तीसगढ़ महादेव सट्टा ऐप मामले को लेकर हाईकोर्ट में सुनवाई। महादेव सट्टा मामले में रायपुर जेल में बंद दमनी ब्रदर्स ने हाईकोर्ट का दरवाजा खटखटाया है। हवाला कारोबारी सुनील और अनिल दमानी के वकील ने हाईकोर्ट में दोनों की जमानत याचिका लगाई थी, जिस पर आज सुनवाई की गई है। हाईकोर्ट ने दोनों की जमानत याचिका पर सुनवाई पूरी करते हुए फैसले को सुरक्षित रख लिया है। जस्टिस के चंद्रवंशी की बेंच में जमानत को लेकर पूरी बहस हुई। इसके बाद कोर्ट ने अपना फैसला सुरक्षित रखा है।
छत्तीसगढ़ पीएससी घोटाले की जांच करेगी सीबीआई, Vishnu Deo Sai कैबिनेट ने लिया फैसला। छत्तीसगढ़ की सत्ता पर काबिज होते ही भाजपा सरकार ने पूर्ववर्ती bhupesh baghel सरकार के कार्यकाल में हुए कथित पीएससी घोटाले पर जांच करने का फैसला ले लिया है। सीएम Vishnu Deo Sai कैबिनेट की तीसरी बैठक में सरकार ने कई बड़े फैसले लिए हैं। बैठक के बाद सीएम साय ने बताया कि दो हज़ार इक्कीस सीजीपीएसी गड़बड़ी की जांच सीबीआई को सौंपी जाएगी। अरुण साव बोले, निर्माण कार्यों की गुणवत्ता से कोई समझौता नहीं। उप मुख्यमंत्री अरुण साव ने लोक निर्माण, लोक स्वास्थ्य यांत्रिकी और नगरीय प्रशासन एवं विकास विभाग के वरिष्ठ अधिकारियों की बैठक ली। साव ने अधिकारियों से कहा कि निर्माण कार्यों की श्रेष्ठ गुणवत्ता पहली प्राथमिकता होनी चाहिए, इसमें कोई समझौता न हो। सभी कार्यों को समय सीमा में पूरा नहीं करने पर संबंधित अधिकारी की जवाबदेही तय की जाएगी। सीएम Vishnu Deo Sai 6 जनवरी को बस्तर आएंगे। मुख्यमंत्री Vishnu Deo Sai 6 जनवरी को बस्तर प्रवास पर रहेंगे। जगदलपुर में संभाग स्तरीय कार्यकर्ता सम्मेलन में शामिल होंगे। प्रदेश में भाजपा की सरकार बनने और मुख्यमंत्री बनने के बाद साय का पहला बस्तर दौरा होगा। बीजेपी के इस कार्यक्रम को लेकर नेता तैयारियों में जुटे हुए हैं। पेंड्रा में 30 जनवरी तक होगी धान खरीदी। गोरेला पेंड्रा मरवाही जिले की कलेक्टर प्रियंका ऋषि महोबिया ने मंगलवार को खरीफ विपणन वर्ष 2023-24 में समर्थन मूल्य पर धान खरीदी की समीक्षा की। कलेक्टर ने अधिकारियों को किसानों की संख्या के हिसाब से प्रतिदिन रोस्टर बनाने और 30 जनवरी 2024 तक शत प्रतिशत धान खरीदी करने के निर्देश दिए हैं। रमन सिंह के बंगले में रहेंगे bhupesh baghel. छत्तीसगढ़ के विधानसभा अध्यक्ष, उप मुख्यमंत्री, मंत्री और पूर्व मुख्यमंत्री को आवास अलॉट किया गया है। इस संबंध में गृह विभाग के संयुक्त सचिव ने आदेश जारी करते हुए बंगले का आवंटन कर दिया है। पूर्व मुख्यमंत्री bhupesh baghel अब पूर्व मुख्यमंत्री रमन सिंह के बंगले में रहेंगे। रेलवे लाइन पर अंडरब्रिज नहीं बनने पर ग्रामीणों ने किया हंगामा। छत्तीसगढ़ में पूर्व पश्चिम रेल कॉरिडोर पेंड्रा रोड से गेवरा रोड रेलवे लाइन पर बन रहे रेलवे ट्रैक पर ग्रामीणों के आवाजाही के लिए अंडरब्रिज निर्माण के लिए ग्रामीणों ने काम बंद हड़ताल किया है। ग्रामीणों की माने तो रेलवे कॉरिडोर द्वारा बनाए जा रहे रेल मार्ग से हमारा गांव दो भागों में बांटा जा रहा है। आने जाने के लिए जो दूसरे अंडरब्रिज का निर्माण किया गया है वह गांव से काफी बाहर है। ऐसे में हमें गांव से दूसरे मोहल्ले जाने के लिए काफी दिक्कत और समस्या उत्पन्न हो जाएगी। बिलासपुर में ओम नर्सिंग होम को किया सील। बिलासपुर में नियम विरुद्ध तरीके से संचालित ओम नर्सिंग होम को नगर निगम ने सील कर दिया है। भवन संचालक ने आवासीय उपयोग के लिए भवन बनाया है, जिसका व्यावसायिक उपयोग करते हुए नर्सिंग होम संचालित किया जा रहा था। वहीं भवन में अनियमित निर्माण किया गया है और पार्किंग के लिए भी जगह नहीं है। धर्म के आधार पर बनाया गया कानून सीएए पर ओवैसी ने फिर केंद्र सरकार को घेरा। देश में नागरिकता संशोधन अधिनियम यानी सीएए को लेकर एक बार फिर सियासत गरमाई हुई है। सीएए पर असदुद्दीन ओवैसी ने एक बार फिर केंद्र सरकार पर निशाना साधा है। ओवैसी ने कहा कि सीएए संविधान विरोधी है, इसे धर्म के आधार पर बनाया गया है। सीएए के साथ साथ उन्होंने 1955 में मथुरा की ईदगाह के मुद्दे पर भी केंद्र सरकार पर हमला बोला।
ये तो थी आज की बड़ी खबरें। डेली खबरों से अपडेट रहने के लिए चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।